Assalamualaikum, Welcome to Blazor Web Assembly Online Map with Blaze Tutorial तो अब हम देखते हैं कि back and front head को कापस में कैसे जोड़ा है सबसे पहले हम इस phone को edit phone में convert कर लेती है इस input को input text के अंदर और इसी तरह से बाकी input text को भी हम input text में convert कर लेंगे तो मैंने यहां पर सारे input text को input text में convert कर लिया और अब इस button को हम type as a custom subject दे देते हैं तो code के अंदर मैंने यहां पर एक लास्प नहीं है seller form के नाम की तो अभी देखते हैं कि इस को हम क्यों use करेंगे यहां पर हम name space add कर लेते हैं so seller form के अंदर मारे पास seller और address इन दोनों की information हम इस seller form के जरीए form से ले रहे होंगे और यहां पर हम देखेंगे model यहां पर इसे फॉर और फॉर्म को हम यहां पर इनाइस कर रहे हैं और वह किस टाइब का होगा वो seller form type पा एक एक होगा, seller form form is equal to new seller form, तो इस form के अंदर जो भी data आ रहा होगा, इस email के अंदर, इस email address के अंदर, shop name के अंदर, वो इस seller और form address के अंदर respectively भी जा रहा हो, अब हम देखते हैं हम इसमें bind कैसे करें हैं काली इस पर, तो email के अंदर हम कैसे करेंगे, bind value equals to form.seller.email address, और इसी तरह से, इसके हम bind value कर लेंगे, form.seller.shop name, तो मैंने यहां पर सब values को bind कर लिया, अब यहां पर हम form address के अंदर यह value bind कर रहे होंगे, यहां पर seller के phone number के यहां पर यहां पर seller के password के लिए value bind कर रहे होंगे, तो अब हम देखते हैं कि हमने इस register की request को back end पर API को call करके कैसे बेजना है, और इसी seller को register कैसे कर लोना है, अब यहां पर शायद आप सवाल कर रहे होंगे कि यह seller और form address यह object हमने क्यों रखवाए हैं और यह एक नई class क्यों क्यों नहीं है, तो जैसा के मैंने controllers की वीडियो के अंदर पताया था कि हमने पहले address को database में save कराना होगा, then जो उसकी ID आएगी वह हम लेंगे और उस ID को seller के address ID के अंदर वह वाली ID रखवाएंगे, तो इस वज़ा से हमें यह अलग-अलग address और seller का अलग-अलग हमें information save कराना होगा, उसके लिए हमने एक objective नाया, एक seller form का और इस form के अंदर इन दोनों की values आ रही होगी, और respectively भी हम उनको use करते हुए API को गवाल करेंगे और respective data database में रखवा रही होगे, यहां पर हम on submit के लिए कोई function define करेंगे that says का नाम लग देंगे submit request, और यहां पर इसको implement कर लेते हैं, sync void submit request और अब यहां पर अपना code रहते हैं, तो यहां पर मैं वो code paste किया है जो मैंने पहले लिखा गा था, तो यहां पर मैं यहां पर एक HTTP request भेज रहा हूँ, किसको address की API को जो के क्या करेंगी, form.form address को इस वाले object को save करा रही होगी database में, वहां पर address के table के अंतर, उससे हमारे पार कोई response आ रहा होगा, इस HTTP को हम यहां पर inject कर लेते हैं, at inject http client, और इसका ना मेरती है HTTP, और यहां पर हम address id ले रहे हैं, उसको integer में convert करके, हम address id के अंदर उसको store करा लेंगे, अब जो seller की जो इस वाले, इस वाले element की जो इस form के seller का address id होगा, हम कहारे रख देंगे यह वाला id है, जो address id हमने यहां से लिया था, और अब हमारे पास यह वाला seller का element पूरा हो गया है, अब इस element को, इस subject को हम database में add कराएंगे कैसे, http request page के seller की API को, जो के seller का data, add करा रही होगी database में, तो अब हम इसको चला कर देख देंगे, अब हम जाएंगे register के page पे, यहां पे let's say हम लिख देते हैं, sender at abc.com, then shop name कुछ भी देते हैं, address xyz, phone number भी कुछ भी देते हैं, और password हम abc देते हैं, register पे click करते हैं, हम देखते हैं कि database में और data add हुगा के लिए, अब हम table में जाकर देखते हैं, आएंगे रहें जाएंगे प्रिए्गत में तो हम यहां पर देख सकते हैं कि हमानों डेटा जो हमने अंटर किया था वो डेटाबेस में अड़ भी तुका